हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं 2019 में मोधी की रहा मुश्किल इंडिया टुडे के सर्वे में सबसे ज्यादा लोगों ने राहूल को वितल्प माना 2019 में नरेंद्र मोधी के प्रधानमंत्री बनने की संभावनाएं लगातार कम ही होती आ रही है माना जा रहा है कि एंडिया का पीएम पत का उमीदवार कोई और होगा कि अटल जी के नाम पर सहमत होना कठिन है और सर्वी बता रहे हैं कि सरकार गडबंदन की ही बनेगी जिसमें बीजेपी बेर्ध कमजोर हानतने होगी बेश में जाए एक तरफ चार राजियों में विधान सभा चुनाव सेर पर आ गए लोग सभा चुनाव में पूरा एक साल भी नहीं बचा लेकिन इन चुनावों को लेकर जनता का क्या मूड है इस पर सर्वे किया गया जनसत्ता ने कार्वी इंसाइट्स इन्जेटुडे के सर्वे के हवाले से खबर दी कि बीजेपी इस बार यानी 2019 के चुनाव में अकेली अपने दम पर बहुमत हासिल नहीं कर सकीगी सर्वे में तर्शूंक लोगसभा बनाने के असार बताए गए सर्वे के मताबिक अगर इस वक्त लोगसभा चुनाव होते हैं तो एंडियो को 281 सीटे और यूपियो को 122 सीटे मिल सकती है वहीं बीजेपी को करीब 80 सीटों का नुकसान हो सकता है बीजेपी 245 सीटों पर और कॉंग्रेस 83 सीटों पर कबजा कर सकती है वहीं अगर करीब 10 महीने के वक्त के बाद यानि 2019 में लोगसभा चुनाव होंगे तो सर्वे के मताबिक अगर इंडियो को 255 सीटे और यूपियो को 242 सीटे मिल सकती है वही अन्य के हिस्से में 46 सीटे जा सकती है वही बीजेपी को 196 सीटे मिल सकती है और कॉंग्रेस 97 सीटों पर ही सिमट्टी दिख रही है इसके लावा अगर vote sharing प्रतिशत को लेकर बात की जाए तो अगर अभी चुनाव होते हैं तो एनडिये 36 सीटी vote sharing हासिल कर सकती है तो वही यूपिय के हिस्से में 31 सीटी और अन्य के हिस्से में 33 सीटी vote share जागे लिख रहे हैं कारवी इंसाइट्स इन्य टूडे के सर्वे के मुताविक प्रधान मंत्री पद के लिए भी लोगों से राय मागी गई 49 फीसीदी लोगों के लिए पी एंट की पहली पसंद नरेंदर मोदी है तो वही 27 फीसीदी लोगों की पहली पसंद राहूल गादी इसके लावट 46 फीसीदी लोग राहूल गादी को मोदी का बहतर विकल्प मानती है तो 8 फीसीदी लोग ममता बैनर जी और 4 फीसीदी लोग अखेले श्यादफ को अगर तिर्शू को लोकसभा बनती है तो जाहिर बात है गटबंदन की सरकार ही बनेगी गटबंदन अगर कॉंग्रेस की नेतरतम में बना तो राहूल गादी और बीजेपी की नेतरतम में बना तो ऐसे नाम पर सहमती बनेगी जो सबका साथ लेकर चल सके और जिसके नाम से कोई आकरमत ना हो योगी आदितनात बुरी तरह अफसे भड़काऊ भाषण में जेल जाने की नौबत सुप्रीम कोट का नोटिस उत्तर प्रदेश के मुक्यमंत्री योगी आदितनात की मुश्किले बढ़ सकती है 2007 में गोरगपुर में कथद बढ़काऊ भाषण के मामले में सुप्रीम कोट ने उत्तर प्रदेश की ब्यूरोक्रेसी को नोटिस जारी कर जवाब मागा उसे चार्ट सबताह दिये गए सुप्रीम कोट ने इलाबाद हाई कोट के मुकदमा रद करने के फैसले के खिलाफ ये नोटिस जारी किया दरसल इस मामले में यूपी सरकार ने कानूनी कारवाई के लिए इजासत नहीं दी थी और इलाबाद हाई कोट ने यूपी सरकार के फैसले पर मुहर लगा दी इसमें पहले सीएम योगी के खिलाफ 2007 के गोरुपुर दंगे में कतर बढ़काउ भाशन देने के मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोट ने योगी अदितिनाथ समेत सभी अभ्यूक्तों को पक्षकार बनाने का निर्देश दिया था गौर तरबे की 2008 में हाई कोट में यार्चिका दायर की गई थी इसमें योगी द्वारा किये गई कतर बढ़काउ भाशन को दंगे की वजह बताया गया जिसके बाद तदकालीन सांसद योगी अदितिनाथ को गिरफतार कर 11 दिनों की पुलिस कस्टेडी में रखा गया यार्चिका में योगी के खिलाफ IPC की धारा 302, 307, 153, 295, 295 के तहत जांच की मांग की गई जिसके बाद केस की जांच CBI, CDI और 2013 में भड़काउ भाशन के रिकॉर्डिंग में योगी की आवाज सही पाई गई टिपड़ियां हाला कि उस दौरान यूपी की अखिलेश सरकार से अनुमती ना मिलने से CBC ID ने तदकालीन संसत के खिलाफ कोई चार्ड शीट दाखिल नहीं की गई लेकिन एक फरवरी 2018 को इलाबाद हाई कोट ने योगी समेट आठ आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की मांगबाली अर्जी को खारिश कर दिया था इस इमामने को लेकर याचिका करता परवेज ने सुप्रीम कोट का रुक किया है 2019 में मोधी की जगा ये भी हो सकते हैं प्रधान मंत्री 2019 के चुनाव को लेकर आम धारना ये रहती है कि बीजेपी ये इनके इन प्राकरेण सरकार बना ही लेगी लोग इस बात को लेकर आशुवस्त हैं कि मोधी अगला चुनाव भी निकाल ही लेगे लेकिन राजनीते खालात का बारीकी से विशलेशन करने वाले मानते हैं कि बीजेपी भले ही 2019 में सरकार बना ले लेकिन मोधी का पीम बनना बहुत मुश्किल से भी ज्यादा मुश्किल है ये भी माना जा रहा है कि मोधी अगर पीम नहीं बने तो राहूल गांधी भी प्रधान मंत्री बनने की हालत में नहीं होंगे पिछले लोगसबा चुनाव में बीजेपी ने हर राज्य में अधिक्तम सीटे जीती थी कहीं राज्यों में से उसे सभी सीटे मिल गई लेकिन इस बार हालात ऐसे नहीं रहने वाले पार्टी को राजिस्थान, मद्यप्रदेश, अक्तिसगर, बिहार, करनाटक, दिल्ली, हर्याना और पंजाब में जितनी सीटे मिली थी उतनी दोबारा मिलना संभवी नहीं बीजेबी की हालत अगर सबसे अच्छी रहती है तो भी 220 सीटों तक उसे मिल सकती हैं और इस हालत में वो सरकार भी बना लेगी लेकिन इस बात की संभावना काफी कम है कि बीजेबी की नेतुरत में जो गडबंदन सरकार बनेगी उसके मुख्या नरेंदर मोधी होंगे जातर पार्टियों के नेता मानते हैं कि नरेंदर मोधी के साथ गडबंदन में रहना मुमके नहीं वो सहयोगियों के साथ निष्टा से नहीं रह सकते और अपनी छवी बनाने के लिए उन्हें परिशान करते हैं इसके मुकाबले ममता बैनर जी और नवीन पतनायक जैसे न कॉंगरेस के एक अगरणी नेता यहां तक कहना है कि हम रनी रंकुष और ज्यादा मिलनसार बीजेपी नेता राजनाथ सिंग तरश्यों के संसत की सूरत में संभाविच सहविदलों के लिए स्वीकारे हो सकते हैं मोधी तबी सरकार बना सकते हैं जब बीजेपी अपने दम पर 240 सीटे जीते 2019 को लेकर सोनिया गांधी से राय मांगी गई तो उन्होंने अभी से इस पर टिपड़ी करने से मना कर दिया अच्छरश की बात तो यह है कि कॉंगरसियों को राहूल गांधी के नाम पर सहमती मिलने की संभावना कम लगती है उधर कॉंगरस पार्टी में भी गुजराज चुनाव में कॉंगरस की सीटे बढ़ने और राजस्थान के उप चुनाव में उसके जीत दर्ज करने से पार्टी में एक नई उर्जा का संचाह हुआ पार्टी अधेक्ष राहूल गांधी समेत जातार कॉंगरसी कारेकरताओं में 2019 में पार्टी की खोई खास वापस लाने क्यों में जग गई जानकारों की माने तो पिछले कुछ समय में राहूल गांधी की इमेश भी चंता की बीच काफी चमक गई राहूल सौम में है इसलिए दूसरी पार्टीयों को उनके नाम पर एतराज शायद ही हो लेकिन सारे अनुमान बिहजल बाजी में आ रहे हैं जुनाफ की वक्त क्या माहौल बनता है वो तभी पनचल सकेगा अटल और मोदी दोनों सरकारे विकास में थी पीछे नए आकरों से हुआ खुलासा राश्ट्री सांकी की आयोग द्वारा गठित कमेटी ओफ रियल सेक्टर स्टाटिस्टिक की रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि मनमोहन सिंग के कारिकाल में भारत ने सारवदिक विकास दर हासिल की थी देश की आर्टिक विर्दी दर का आकरा 2006 सांक में 10 तशमलव शुन्ने 8 प्रतिशत रहा जो उदरी करण शुरू होने के बाद का सारवदिक विर्दी आकरा है यह आकरा पूरु प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग के कारिकाल का है आधिकारिक आकरो में यह जानकारी दी गई आज आधिकी बाद देखा जाए तो सारवदिक 10 तशमलव 2 प्रतिशत आर्टिक विर्दीदर 1988 नवासी में रही उसमें प्रधान मंतरी राजीव गांधी थे राश्ट्रे सांकी की आयोग द्वारा गठत कमिटी ओफ रियल सेक्टिव सेक्टिव सैटेस्टिक्स ने पिछली श्रंकला दोजार चार पांच के आधार पर जीडिपी आंकरा तयार किया ये रिपोर्ट सांकी की और कारिरम करिया वयन मंतराले की वेबसाइट पर जारी की गई रिपोर्ट पे पुरानी श्रंकला दोजार चार पांच और नई श्रंकला ग्यारा बारा की कीमतों पर आधारित व्रिद्दी की दर की तुलना की गई पुरानी श्रंकला दोहजार चार पांच के तहत सकर गरिड उतपात की व्रिदी दर स्थिर मूलने पर 2006-7 में 9.5 प्रतिशत रही उसमें मनमोहन सिंग प्रधान मंत्री थे नई श्रंकला 2011-12 के तहत ये व्रिदी दर संशोधित होकर 10-6 प्रतिशत रहने की बात कही गई है वर्ष 1991 में ततकालीन प्रधान मत्री पीवी नरसिमा राव की अगुवाई में शुरू आरतिक उधारिकरन की शुरुवात के बाद ये देश का सारवदिक व्रिदी दर है रिपोर्ट के बाद कॉंगरेस पार्टी ने ट्विटर पर लिखा जीडिपी श्रंकला पर आधारित आकड़ा अतितह आ गया ये साबित करता है कि संप्रंग शासन की दौरान की व्रिदी दर मोधी सरकार के कारेकाल की औसत व्रिदी दर से अधिक रही कॉंग्रिस पार्टी ने का संप्रंग सरकार के शासन में वर्दीदर दाही अंक में रही जो आधुनिक भारत के इतिहास में एक मात्र उधारन है रिपोर्ट के अनुसार बाद के वर्षों के लिए भी जीडिपी आंकरा संशोधित कर उपर गया राश्र सांखी की आयोग ने इनाकरों के संग्रह, मिलान और प्रसार के लिए प्रणाली तदा प्रक्रियां को मजबूत करने हेतु उप्युक्त उपायों का सुजावद देने के लिए समीती का गठन किया है मोधी के एक दस्तकत से दूर हो सकती है बेरोजगारी पकॉड़े नहीं ऐसे मिलेगा रोजगार एक करोर रोजगार देने का बादा करने वाले प्रधानमद्री तरह की बातों की जुबाली कर रहे हैं कभी वो कहते हैं कि कार बिकरी तो सब को ड्राइवर की नौकरी मिली और रोजगार पैदा हुए तो कभी कहते हैं पकॉड़े बेचना भी तो रोजगार है नेदन गड़करी कहते है कि नौकरी है कहा वारक्षन लिकर क्या करोगे नौकरी तो है नहीं लेकिन पत्रकार पुन्य प्रसून वाजपई ने देश के करता धरताओं कि इस अदा के छिलके उतार कर अंदर कितना गूदा है ये दिखा दिया। उन्होंने कुछ आंक्रे ट्वीट किया, ये आंक्रे कहते हैं कि रोजकार आप देना ही नहीं चाहते, बना नौक्रियां तो आपकी जेब में रखी हैं मोदी जी, बहराल प्रसून यानि पुन्य प्रसून वाजपई के आंक्रों पर नज़र डालते हैं, प्रसून कहते हैं इ सेनिक बलों में मिला कर 65,600 99 जगहें भरी जानी हैं शिक्षा का हाल भी खराब है सरकारी शिक्षिकों की 10,27,413 जगह खाली हैं गावों में डॉक्टर और नर्स के बहत्तर 150 पद खाली पड़े हैं और लोग बिना इलाज के मर रही हैं या इलाज के लिए शहरों में आने को ज़ूर हैं इतना ही नहीं पोस्ट ऑफिस में 50,349 और सरकारी बैंकों में 16,560 जगहें खाली पड़ी हैं प्रसून पूछते हैं क्या बेरोजगारों के पास सिर्फ पॉलिटिकल पार्टियों की नौकरी का रास्ता छोड़ी की सरकार उन्होंने लिखा कि चुनाव को ही द 2570 पद रिक्त हैं और IPS IAS की 2434 जगहें सरकार की इजाज़त का इंतजार कर रही हैं पूने प्रसून वाजपई ने ट्वी ट्वीट में लिखा कि मोधी के हर मंत्री के अधीन पद खाली है और देश में पकॉलों के रोजगार बताई जा रही हैं इसके बावजूत प्रधा 4761 कॉर्पोरेट मंत्राले 1089 अर्थ साइंस टेक्नलोजी 948 परियावरण बन 2038 विदेश आईटी मंत्राले 2554 उर्च शिक्षा विभाग 464 जलसन साधन नदी विकास 4151 और शेहरी विकास मंत्राले में 1,985 पद खाली हैं 47 बात का है कि खुद 20 लाग के करीब नौकरियां तो सरकार की अपनी खाली पड़ी हैं ऐसे में पकोड़े बेचने को रोजगार के तौर पर गिनाने की क्या मजबूरी हो सकती है बुरी बात है कि अब खाली पड़ों को भड़ने की वज़ाए सरकार लटकाती है और बाद में कहती है कि इन पोस्टों की जरूरत नहीं इतने साल बिना आदमी के काम चल गया यानि ये पड़ ना हो तो भी चल जाएगा मकायदा मोधी सरकार ऐसे हजारों नौकरियां खत्म कर चुकी है 16 जन्वरी को ही मोधी सरकार ने एक रिपोट मांगी इसमें 5 साल से खाली पड़े जगहों को खत्म करने के लिहाज से जानकारी खत्ता करने को कहा गया यानि लाखों नोक्रियां इसके साथ ही खत्म हो जानी थी